नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Bikram Ayurveda YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा jivanti के फ़ायदों के बारे में। तो ये जो पौधा आप देख रहे हैं ना, ये है jivanti। Jivanti दो तीन प्रकार की होती है और जिस jivanti का आयुर्वेद में अधिकतम प्रयोग किया जाता है, जिसका साग बना करके सेवन किया जाता है और जो jivanti ज़्यादा ताकतवर होती है, उसी jivanti के बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए इन फलियों को, ये है jivanti की फली, जो कि आयुर्वेद में इस jivanti की फल, फूल, पत्ती, टहनी और जड़ का उपयोग अधिक मात्रा में किया जाता है। च्यवनप्राश का मुख्य घटक है यह jivanti। दोस्तों, jivanti ताकत से भरपूर होती है और इस jivanti का प्रयोग करके आप एक नहीं अनेक बीमारियों को दूर कर सकते हैं, जैसे कि त्वचा रोग, घाव, एलर्जी, त्वचा की सूजन, छाती में जमाव, खांसी, जुकाम, रक्तचाप, गैंग्रीन, दस्त, घाव से खून बहना, कटना इत्यादि। तो jivanti का कैसे प्रयोग करेंगे, आइए समझ लेते हैं। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको बुखार की समस्या है तो बुखार में jivanti का कैसे प्रयोग करेंगे। तो कोई भी बुखार है तो ऐसे में jivanti की जड़, jivanti की जड़ के साथ चिरायता, कालमेघ, गिलोय और करंज के बीज, इन सभी को 100-100 ग्राम लेकर के आप एक मोटा मोटा कूट करके एक डिब्बे में बंद करके रख लीजिए। साथ में आप एक गिलास पानी में एक चम्मच डाल करके रोज़ाना नित्य सुबह और शाम अगर सेवन करते हैं तो सभी प्रकार के बुखार को ठीक करने के लिए यह jivanti अच्छी मानी जाती है। आर्थराइटिस का दर्द हो या फिर घुटनों में सूजन हो, इन सभी को दूर करता है यह jivanti के फल। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको घुटनों में दर्द है, आर्थराइटिस की समस्या है तो इन फलों को तोड़िए, फलों को तोड़ करके सुखा लीजिए। सूखे हुए jivanti के फल लीजिए 100 ग्राम, मेथी दाना 50 ग्राम, असगंध 100 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, हल्दी 20 ग्राम इत्यादि औषधियों को लेकर के कूट पीस करके एक चूर्ण बनाइए और इस चूर्ण को अगर सुबह शाम गुनगुने जल के साथ सेवन करते हैं तो आर्थराइटिस दूर होगा, घुटनों का दर्द दूर चला जाएगा। साथ ही साथ शरीर में कहीं पर भी सूजन है, कहीं पर भी दर्द है, जैसे कमर में दर्द होता है, किसी के कार्टिलेज घिस जाते हैं, कट-कट की आवाज़ आती है, किसी के पीठ रीढ़ में हड्डी में दर्द करता है इत्यादि सभी प्रकार के दर्द को दूर करता है। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आपके आर्थराइटिस है तो jivanti के पत्तों को पीस करके गुनगुना भी चढ़ा सकते हैं और jivanti घाव ठीक करता है। अगर आपके कहीं पर घाव है ना, तो jivanti के पत्तों को लीजिए और पत्तों को लेकर के पीस करके इसका पेस्ट बना लीजिए और उस पेस्ट को अगर घाव पे लगाती हैं तो ऐसा करने से घाव जल्दी भर जाते हैं। इतना नहीं दोस्तों, jivanti के सेवन से भूख बढ़ती है।
jivanti के ये जो फल है ना, कच्चे वाले फल, अगर एक दो फल रोज़ाना खाए जाएं तो jivanti के फलों को सेवन करने से भूख खुल के लगती है। जिनको भूख नहीं लगती, जिनके लीवर में गर्मी बस जाती है, उनके लिए ज़बरदस्त है। साथ ही साथ ये तपेदिक यानी टीबी की बीमारी में भी अच्छा काम करता है jivanti, क्योंकि टीबी की बीमारी में आपको ना कमजोरी आ जाती है और कमजोरी जितनी ज़्यादा आएगी बीमारी उतनी ज़्यादा बढ़ेगी। तो कमजोरी को दूर करने के लिए, ताकत को बढ़ाने के लिए आप jivanti के फल 100 ग्राम, अश्वगंध 100 ग्राम, अश्वगंध के साथ शतावर 100 ग्राम और सफ़ेद मूसली 100 ग्राम, काली मूसली 100 ग्राम, इन चार पांच औषधियों को लेकर कूट पीस करके चूर्ण बनाइए। रोज़ाना एक गिलास दूध में एक चम्मच डाल करके नित्य सेवन करें। ऐसा करने से शरीर में नई ऊर्जा, शरीर में नई स्फूर्ति, ताकत बढ़ती है, जिससे टीबी की बीमारी में लड़ने में और ख़त्म करने में बहुत ही जल्दी रिजल्ट मिलता है। दोस्तों, jivanti दस्त को भी रोकती है। अगर जिनको दस्तों की ज़्यादा समस्या है तो jivanti के पत्तों के रस में आप शहद मिला करके सेवन करते हैं तो दस्त ठीक हो जाते हैं। कितने भी दस्त हैं, जैसे ना अल्स अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है, जिनकी आंतों में घाव हो जाते हैं, तो ऐसे में jivanti के पत्तों के साथ बेल पत्ते और दूधी या फिर जीरा, चार पांच औषधियाँ लीजिए और लेकर के पीस करके अगर इसका सेवन करते हैं तो ये आपके अल्सरेटिव कोलाइटिस में, जैसे आंतों में सूजन, आंतों में घाव, ये सब समस्याएं दूर करता है jivanti। तो jivanti बहुत ही उपयोगी पौधा है दोस्तों। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेगा अगली वीडियो में। नमस्कार।